हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं पंडित Balram Pandey, हाजिर हूं आज का राशिफल लेके। बात करेंगे किन राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है और किन राशि वालों को बेहद सावधान रहने की जरूरत है। तो राशि के क्रम में बात करेंगे सबसे पहली राशि मेष। मेष राशि के लोगों के लिए आज का दिन मिला जुला रहने वाला है। आज आपको कोई अच्छे अवसर भी मिल सकते हैं जिनसे आपको विशेष लाभ प्राप्त हो सकता है। आज भगवान सूर्य नारायण की सेवा करना, भगवान सूर्य नारायण की आराधना करना आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा। आज इस बात का भी ध्यान रखना होगा कि अधिक निवेश ना करें, अधिक खर्चे ना करें। अधिक खर्चा करना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। आज अपने खर्चे में नियंत्रण रखना बहुत जरूरी होगा। वहीं बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज मिला जुला रहने वाला है और स्टूडेंट को आज संघर्ष तो करना होगा, पर अच्छी बात यह है कि आपको सफलता भी प्राप्त होगी। और बात करें निवेश की, तो निवेश कर सकते हैं, परंतु कोई बड़ा निवेश ना करें, छोटा निवेश करें और बहुत अच्छे से जांच परख लें। और आपको जब विश्वास हो जाए कि कोई समस्या नहीं है तो फिर निवेश आप कर सकते हैं। और दिन में एक अभिजित मुहूर्त होता है मध्याह्न काल में, उसमें निवेश करना या कोई भी नया कार्य करना बहुत ही लाभप्रद होता है। तो उस समय कोई कार्य करें तो विशेष लाभ प्राप्त होंगे। अब बात कर लेते हैं वृष राशि की। वृष राशि के लोगों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज आपको कोई बड़ी डील मिल सकती है। आज आपको अचानक धन लाभ हो सकता है। आज कोई ऐसे अवसर आपको मिल सकते हैं जिनसे पूरा दिन मन में खुशी बनी रहेगी। आज दाम्पत्य जीवन की बात करें तो बेहतर रहेगा। दाम्पत्य जीवन में कोई खास समस्या नहीं दिखाई दे रही है। ये स्टूडेंट की बात करें तो ये स्टूडेंट को आज संघर्ष अधिक करना होगा। हाँ, परंतु यदि आप संघर्ष करते हैं, मेहनत करते हैं तो लास्ट में आपको सफलता मिल सकती है। वहीं बात करें निवेश की, तो निवेश आप कर सकते हैं, परंतु ऑनलाइन यदि आप निवेश करते हैं तो आपको सावधान रहने की ज़रूरत होगी। हो सकता है कि ऑनलाइन करने से फ्रॉडगिरी हो जाए, तो आपको बेहद सावधान रहना होगा। बाकी आज के दिन में कोई खास समस्या तो नहीं है, बस आपको ऑनलाइन कोई भी काम कर रहे हो उस समय आपको बेहद सचेत रहने की, सावधान रहने की ज़रूरत है।
अब बात कर लेते हैं मिथुन राशि की। तो मिथुन राशि के लोगों के लिए आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण रहेगा। आज आपको विशेष लाभ होने वाला है, खासकर यदि जमीन जायदाद से संबंधित कोई काम रुका हुआ था तो आज होता हुआ दिखाई देगा। सरकारी अधिकारियों का विशेष सहयोग आपको प्राप्त होगा, जिससे सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए सभी काम बनते हुए आपको दिखाई देंगे। वहीं बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज मिला जुला रहने वाला है और स्टूडेंट को भी आज सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं। तो आज का दिन कहा जाए तो आपके लिए लाभदायक है। बस आपको उन लोगों से सावधान रहना है जिनके ऊपर आप बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं। आज विश्वास पात्र लोग ही, अपने लोग ही आज आपको नुकसान पहुंचाने की योजनाएं बना सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं। तो हर कार्य करते समय सचेत रहने की जरूरत है। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि की। तो कर्क राशि के लोगों के लिए आज का दिन लाभदायक रहने वाला है। आज आपको कोई यात्रा का मौका मिल सकता है, खासकर कोई धार्मिक यात्रा करने का मौका मिल सकता है। कहीं तीर्थ यात्रा में जाना, भगवान के दर्शन करना आदि ये सब चीजें आपके साथ हो सकती हैं। और खासकर आपको बड़ों का आशीर्वाद लेना आज बेहद पूरे दिन को बेहतर बनाने के लिए लाभदायक होने वाला है। तो आज अपने से बड़ों का आशीर्वाद लें, ब्राह्मणों का, गुरुजनों का, माता-पिता का, सभी का आशीर्वाद लें और भगवान सूर्य नारायण की आराधना करें। तो आज के दिन जो समस्याएं आने वाली हैं वो दूर हो जाएंगी। आज आपको अपने आवेग में, अपने क्रोध में कंट्रोल रखने की जरूरत है। आज दिन में कोई खास समस्या नहीं है, परंतु यदि आप अपने गुस्से को कंट्रोल नहीं करते हैं तो उससे सभी बने हुए काम बिगड़ सकते हैं। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन अच्छा रहने वाला है और स्टूडेंट को भी आज मनचाही सफलता प्राप्त होने वाली है। निवेश की बात करें तो निवेश आप कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं सिंह राशि की। तो सिंह राशि के लोगों के लिए आज का दिन लाभदायक रहने वाला है। कहीं ना कहीं बैंकिंग सेक्टर से जुड़ा हुआ कोई भी काम आपका रुका हुआ था उसे आप कर सकते हैं। फाइनेंस से जुड़ा हुआ कोई भी काम रुका हुआ था उसे भी आप कर सकते हैं। आज दाम्पत्य जीवन सुखमय तो रहेगा, परंतु दिन के उत्तरार्ध में कुछ वाद विवाद भी हो सकते हैं। आपको आज अपने वाणी में कंट्रोल रखना होगा। आज ऐसी बातें हो सकती हैं जो कि <clears throat> बड़े लड़ाई झगड़े की जड़ बन सकती हैं। तो आज अपने वाणी में कंट्रोल रखना होगा, जो कि आज के दिन का मूल मंत्र आप मान सकते हैं। बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य बेहतर रहने वाला है और स्टूडेंट को भी आज सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं, परंतु आपको भ्रम की स्थिति पैदा हो सकती है, तो भ्रमित ना हो, पूरा मन अपने पढ़ाई में लगाएं जिससे आपको सफलताएं प्राप्त हो। निवेश की बात करें तो निवेश आप कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लोगों के लिए आज का दिन मिला जुला रहने वाला है। आज आपको अपने विपरीत का सम्मान करना बहुत जरूरी होगा और साथ में यदि आप कोई व्यापार कर रहे हैं, पार्टनरशिप में व्यापार कर रहे हैं, तो आपको वहां पर सावधानी रखनी होगी। हो सकता है कि पार्टनर आज अपना हित साधने की कोशिश करे और दाम्पत्य जीवन में भी आज कुछ मनमुटाव जैसी स्थिति पैदा हो सकती है, जो कि दिन के उत्तरार्ध आते आते सभी समस्याओं का हल मिल जाएगा। बात करें स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट के लिए आज का दिन बेहद लाभदायक और सफलतादायक रहने वाला है। आज स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई खास समस्या तो नहीं है, परंतु नींद से संबंधित तकलीफें या सर दर्द जैसी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, तो इस चीज़ से आपको सावधान रहना होगा। बाकी कोई खास समस्या नहीं रहने वाली है। अब बात कर लेते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लोगों के लिए आज का दिन मिला जुला रहने वाला है, परंतु सावधान भी रहना होगा। आज यात्रा तो आप कर सकते हैं, यात्रा का आपको मौका भी मिलेगा, परंतु यात्रा में बेहद सावधान रहना होगा। यात्रा में आज कोई बड़ी समस्या, कोई चोट चपेट या ऐसी घटना घट सकती है जिससे <clears throat> समस्याएं पूरा दिन चिंता में आपको डाल सकती हैं। तो यात्रा करते समय बेहद सावधान रहें। हाँ, जो कि यात्रा लाभदायक होगी, परंतु वहाँ चोट चपेट लगना, आकस्मिक घटनाएं घटना, ये स्थिति पैदा हो सकती है। <clears throat> और बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन सुखमय रहने वाला है और स्टूडेंट को आज कहीं ना कहीं देखा जाए तो मानसिक टेंशन और भ्रम की स्थिति पैदा हो सकती है। तो आज संघर्ष स्टूडेंट को करना होगा, तो आप पहले से ही अपनी तैयारी बना लें। यदि हम तैयारी बना लें, पहले से प्लानिंग बना लें, तो बिगड़े हुए काम भी बन सकते हैं। और बात करें निवेश की, तो निवेश करना आज आपके लिए लाभदायक रहने वाला है, परंतु रिसर्च करने के बाद ही निवेश करें। अब बात कर अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि के लोगों के लिए आज का दिन लाभदायक तो होगा, आपको कोई बड़ी डील भी मिल सकती है, परंतु पहले से यदि कोई आपको लाभ मिल रहा था उसमें अवरोध पैदा हो सकता है। जो आपने पहले निवेश किया था उसमें कुछ समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। अर्थात पहले से कोई लड़ाई झगड़ा था तो वो शत्रु वापस आज खड़े हो सकते हैं। तो आपको शत्रुओं से बच के रहना होगा और निवेश करते समय भी आपको सावधान रहना होगा, क्योंकि निवेश करते समय ऐसी कोई समस्या हो सकती है जो कि आपको मालूम ना पड़े, परंतु आगे चल के वो बड़ी अड़चन बन सकती है। बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य आज बेहतर रहने वाला है और स्टूडेंट को भी आज विशेष लाभ, सफलताएं मिलने वाली हैं। स्टूडेंट के लिए आज स्वर्णिम अवसर रहने वाला है। वहीं बात करें दाम्पत्य जीवन की, दाम्पत्य जीवन आज सुखमय रहेगा। बस आपको सावधानी रखना होगा निवेश करते समय, बाकी कोई खास समस्या नहीं रहने वाली है। अब बात कर लेते हैं धनुराशि की। तो धनुराशि के लोगों के लिए आज दिन मिला जुला रहने वाला है। आज सरकारी सेक्टर के लोगों से सावधान रहना होगा और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। आज घर परिवार के लोगों का भी विशेष रूप से ध्यान रखना, घर परिवार के सदस्यों के साथ समय बिताना ये बेहद जरूरी होगा। इससे सभी के मन में प्रेम भाव, आपस में एक दूसरे के प्रति लगाव बना रहेगा। आज आपको यात्रा करते समय भी सावधानी बरतना बहुत जरूरी होगा और यदि यात्रा करना बहुत जरूरी ना हो तो ना करें तो ज़्यादा श्रेष्ठ रहेगा। आज किसी मित्र से मुलाकात भी हो सकती है और मित्र आपकी सहायता भी कर सकता है। कोई यदि बिगड़े हुए काम है उनमें आपकी हेल्प भी कर सकता है, परंतु इस बात का ध्यान रखना है कि अपने से खुद कोई बात शेयर किसी से नहीं करना है। सामने वाले यदि आपकी समस्या समझ जाए और आपकी हेल्प कर दे तो ठीक है, परंतु खुद लोगों से अपनी बात शेयर नहीं करना है। और बात करें निवेश की, तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए। अब बात कर लेते हैं मकर राशि की। तो मकर राशि के लोगों के लिए बेहद जरूरी होगा कि आज अपने इष्ट देव की आराधना करें और अपने से बड़ों का आशीर्वाद लें, गुरुजनों का, ब्राह्मणों का, माता-पिता का, सभी का आशीर्वाद लेके कोई भी काम प्रारंभ करें। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन आज मिला-जुला रहने वाला है और स्टूडेंट को भी आज संघर्ष करना होगा। पर अच्छी बात यह है कि यदि आप मेहनत करने से पीछे नहीं हटते हैं, संघर्ष करने से पीछे नहीं हटते हैं, तो अंतोगत दिन के लास्ट में आपको अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं। वहीं बात करें निवेश की, तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के लोगों के लिए आज का दिन जरूरी होगा कि हेल्थ को एक नंबर पे रखें, बाकी सभी काम बाद में, क्योंकि यदि हमारी हेल्थ बढ़िया है तो हम फाइनेंस भी हमारा बेहतर रह सकता है, घर परिवार या जो भी हम सोच सकते हैं वो सभी चीज़ें तभी हम कर सकते हैं जब हमारा स्वास्थ्य बेहतर रहे। और बाकी बात करें निवेश की, तो निवेश आप कर सकते हैं, परंतु बेहद सावधान रह सक रहने के बाद, बेहद रिसर्च करने के बाद ही निवेश करें। और ये स्टूडेंट के लिए कहा जाए तो आज का दिन मिला जुला रहने वाला है, फिफ्टी फिफ्टी जैसी स्थिति पैदा होने वाली है। जितनी मेहनत उतनी ही सफलता। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दिन के पूर्वार्ध में कुछ मनमुटाव हो सकता है, परंतु दिन के उत्तरार्ध आते आते समस्याओं का समाधान मिल जाएगा। बस आज विशेष रूप से अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है और जो भी काम करें उसमें आपको खुद अपने आप को सर्वे सर्वा नहीं मानना है। हर व्यक्ति का कोई न कोई महत्व होता है, हर व्यक्ति का कोई न कोई रोल होता है, तो जिसका जो रोल है उसको निभाने दें और आपका जो रोल है वही निभाएं। ऐसा करने की कोशिश ना करें कि सभी का रोल आप अपने हाथ में लें, ऐसा करना आपके लिए खासकर नुकसानदायक हो सकता है। अर्थात सभी का सहयोग लेके कामों को करें तो सफलताएं मिल सकती हैं। अब बात कर लेते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। आज आपको वो लोग धोखा दे सकते हैं जिनके ऊपर आप विश्वास करते हैं। आज यदि आप पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं तो आपको सचेत रहना होगा, सावधान रहना होगा, जो कि पार्टनर आपको कहीं ना कहीं कोशिश करेगा चकमा देने की, आपको भ्रमित करने की, परंतु आपको सावधान रहना बहुत जरूरी होगा। बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन भी आज बहुत श्रेष्ठ नहीं कहा जाएगा। कुछ छोटी छोटी बातों को लेके मनमुटाव बन सकता है। और ये स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन मानसिक टेंशन भरा रह सकता है। तो आज मीन राशि वालों के लिए बेहद जरूरी होगा कि जो भी काम हो उन्हें पहले से ही आप शेड्यूल कर लें, लिस्ट बना लें और एक मन को एक करके, अर्थात क्योंकि मीन राशि वालों को अक्सर दो स्वभाव राशि है तो कहीं ना कहीं मन विचलित होता रहता है। तो आपको मन को एकाग्र करना है, एक चित करना है और फिर काम को करना है।
और पीछे नहीं हटना है। अक्सर मीन राशि वाले एक काम करते हैं, फिर छोड़ के फिर दूसरा काम करने की कोशिश करते हैं, भैया ये सही नहीं तो चलो दूसरा कर ले। परंतु सफलताएं तभी मिलती जब हम एक काम को लंबे समय तक करते हैं। जब तक हमें सफलताएं ना प्राप्त हों तब तक हमें करते रहना चाहिए। या तो हमें सफलता प्राप्त होगी या तो हमें अनुभव प्राप्त होगा। तो इन बातों का ध्यान रखना है। बात करें निवेश की, तो निवेश आप कर सकते हैं, परंतु रिसर्च कर ले अच्छे से, इसके बाद ही निवेश करें। तो मीन राशि वालों के लिए आज का मूल मंत्र यही रहेगा कि हर काम को लिस्टिंग करके उसके बाद ही कामों को करें, तो आपको श्रेष्ठ परिणाम मिल सकते हैं। तो दर्शकों, ये रहा मेष राशि से मीन राशि तक का आज का राशिफल। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हरिओम।